खर्च से होगी इच्छा पूर्ति, राजयोग लाएंगे समृद्धि। भूख से अधिक भोजन करना विकृति, जितनी भूख हो उतना भोजन करना प्रकृति, और स्वयं समय आने पर स्वयं भूखे रहकर दूसरों को भोजन खिलाना संस्कृति होता है। यह संस्कृति मीन जातकों को प्राकृतिक रूप से प्राप्त होती है। जन्म के साथ वह उनके साथ आती है। दूसरों को खिलाने से, दूसरों का विचार करने से उन्हें आनंद प्राप्त होता है। अर्थात मीन जातकों की यह सबसे बड़ी विशेषता कही जा सकती है कि वे सबसे पहले सामने वाले का विचार करते हैं। अत्यंत संवेदनशील, दूसरों का ध्यान रखने वाले गुरु महाराज की जल तत्व की राशि को मीन राशि कहा जाता है। नमस्कार, मैं Astro Guruma dr jyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम अगस्त 2022 महीने के राशिफल को समझ रहे हैं। उसमें आज हम मीन राशि के जातकों के लिए यह अगस्त महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का शास्त्रोक्त विश्लेषण करेंगे। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाले विशेष उपाय बताऊंगी। वीडियो अंत तक देखें। व्यक्तित्व की दृष्टि से विचार करें तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। आपके राशि स्वामी गुरु महाराज राशि में विराजमान है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि वे पंच महापुरुष योगों में से एक हंस राजयोग का निर्माण कर रहे हैं। यह योग आपके व्यक्तित्व में विशेषज्ञता लाता है, उसे संवेदनशील बनाता है। कई लोग आपके पास मार्गदर्शन हेतु आते हैं। समाज में आपकी प्रतिष्ठा बढ़ती है, नाम बढ़ता है। कुल मिलाकर व्यक्तित्व की दृष्टि से यह अत्यंत शुभ योग है, ऐसा हम कह सकते हैं। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए धनेश मंगल ग्रह है। वे आपके धन स्थान में विराजमान है, लेकिन वहाँ राहु और हर्षल भी उपस्थित है। दस अगस्त को मंगल राशि परिवर्तन कर आपके तृतीय स्थान में प्रवेश करेगा। राहु हर्षल धन स्थान में रहेंगे। सामान्य रूप में मीन जातकों के परिवार में सदैव आनंद सौख्य रहता है, लेकिन इस अवधि में सौख्य कहीं खो जाएगा। घर की शांति भंग हो सकती है। लेकिन मीन जातक अपनी बुद्धि से राशि में निर्माण होने वाले राजयोग से उस समस्या का समाधान निकालेंगे। संक्षेप में इस महीने परिवार का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक रहेगा। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लीजिए।
पराक्रम परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए शुक्र देव महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वे आपके तृतीयेश है। वर्तमान समय में उनका गोचर आपके चतुर्थ स्थान से शुरू है। 6 अगस्त को वे राशि परिवर्तन कर आपके पंचम स्थान में अर्थात कर्क राशि में प्रवेश करेंगे, जिसके शुभ योग निर्माण होगा, क्योंकि वहां से उनकी दृष्टि लाभ स्थान पर, लाभ स्थान में विराजमान शनि महाराज पर होगी, जिस कारण कहीं न कहीं आपके लिए लाभ के योग निर्माण होंगे। लेकिन परिश्रम से प्राप्त लाभ ऐसा उस लाभ का स्वरूप रहेगा, इसलिए आप परिश्रम में कमी न करें, यह सलाह आपको दी जाती है। वास्तु, वाहन, जमीन, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो 20 अगस्त के बाद आपके लिए शुभ योग निर्माण होंगे, क्योंकि 20 अगस्त को आपके चतुर्थेश बुधदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि में अर्थात आपके सप्तम स्थान में प्रवेश करेंगे। तब चतुर्थेश चतुर्थ के चतुर्थ स्थान में यह स्थिति निर्माण होगी, जो अत्यंत शुभ मानी जाती है। परिणाम स्वरूप यह काल वास्तु वाहन से की दृष्टि से आपके लिए शुभ एवं लाभकारी सिद्ध होगा, उसका उपयोग कीजिए। शिक्षा एवं इष्टदेव के सहयोग की दृष्टि से विचार करें तो महीने के प्रथम पखवाड़े में आपके पंचम स्थान में रविदेव विराजमान है। 6 अगस्त को वहाँ शुक्र का आगमन होगा, जिस कारण यह अवधि मैनेजमेंट, टेक्निकल, मैकेनिकल, फार्मेसी ऐसे सभी क्षेत्रों के विद्यार्थियों के लिए शुभ रहेगा। साथ ही ग्रेजुएशन जो विद्यार्थी पढ़ रहे हैं उनके लिए शुभ और पोस्ट ग्रेजुएशन के विद्यार्थियों के लिए काल थोड़ा संघर्ष का रहेगा, जिस कारण आपको अधिक परिश्रम करना पड़ेगा, अर्थात थोड़ा अधिक अध्ययन करना पड़ेगा, तभी आपको अपेक्षित सफलता प्राप्त हो सकती है। इसलिए वैसी मानसिकता आपने महीने के प्रारंभ से बना लेनी चाहिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों को इस महीने सम्मिश्र परिणाम प्राप्त होंगे। अर्थात महीने के प्रथम पखवाड़े में आपको स्वास्थ्य से संबंधित कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। विशेष रूप से पेट या पीठ दर्द की समस्या हो सकती है, साथ ही वजन बढ़ने की भी संभावना है। लेकिन दूसरे पखवाड़े में आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह सरलता से प्राप्त होगा। प्रतिस्पर्धियों पर आप विजय प्राप्त करेंगे, क्योंकि आपका राशि स्वामी प्रबल अवस्था में है। राशि स्वामी जब प्रबल होता है तब किसी भी संकट से व्यक्ति बाहर निकल जा सकता है। इस महीने मीन राशि के स्वामी गुरु महाराज अत्यंत प्रबल अवस्था में है, उनके इस स्थिति का सदुपयोग कीजिए।
नौकरी एवं व्यवसाय के दृष्टि से विचार करें तो व्यावसायिक मीन जातकों के लिए महीने का प्रथम पखवाड़ा प्रगति का रहेगा। दूसरा पखवाड़ा नौकरी करने वाले जातकों के लिए पदोन्नति का रहेगा। नौकरी में आपको गत कुछ दिनों से विभिन्न प्रकार की परेशानियां हो रही थी। वरिष्ठ अकारण ही आपको परेशान कर रहे थे या सहकर्मी असहयोग कर रहे थे। इन सभी परेशानियों से अब आपकी मुक्तता होगी, जिस कारण आप स्थैर्य का अनुभव करने वाले हैं। संक्षेप में नौकरी एवं व्यवसाय, इन दोनों दृष्टियों से यह समय काल आपके लिए शुभ कहा जा सकता है। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए पूरा महीना शुभ संकेतों से भरा है, ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपके राशि में निर्माण होने वाला हंस योग, साथ ही 20 अगस्त को बुध ग्रह आपके सप्तम स्थान में आकर भद्र राजयोग की निर्मित करेगा। पंच महापुरुष योगों में से दो बड़े शुभ ग्रहों द्वारा राजयोग निर्माण होंगे, अर्थात आप और आपका जीवन साथी दोनों एक ही रास्ते से प्रगति करने वाले हैं। इसीलिए यह महीना आपके लिए शुभ संकेतों का, भाग्य का, ऐसा हम कह सकते हैं। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो मीन राशि के लिए कर्मेश गुरु महाराज होते हैं, जो आपके राशि स्वामी भी है। वे अपने ही राशि में अर्थात प्रथम स्थान में विराजमान है। यह स्थिति भले ही शुभ लगती हो, लेकिन वे कर्म स्थान से चतुर्थ स्थान में विराजमान है। परिणाम स्वरूप वे कहीं न कहीं आप में विश्राम करने की रुचि बढ़ाएंगे। वैसे भी मीन जातक शांति से, सौम्यता से जितना हो सके उतना काम करने की मानसिकता के होते हैं। इस महीने वह मानसिकता और अधिक बढ़ने वाली है, इसीलिए आपने अपने कर्मों पर अधिक ध्यान देना चाहिए। साथ ही लिया हुआ काम समय से पहले पूर्ण कर, करे, यह सलाह दी जाती है। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो लाभ स्थान में शनि महाराज विराजमान है। वास्तव में इस स्थान का नाम इच्छा पूर्ति का स्थान है। ज्योतिष नियमों के अनुसार इस स्थान में पाप ग्रह अधिक शुभ फल प्रदान करते हैं। शनि महाराज वक्री होकर आपके लाभ स्थान में आए हैं, उसमें वे अग्नि तत्व के नक्षत्र में विराजमान है, इसीलिए उनके फलों की तीव्रता अधिक बढ़ने वाली है। मीन राशि के लिए शनि महाराज का यह गोचर लाभकारी रहेगा, क्योंकि एक तो वे इच्छा पूर्ति के स्थान में है, उपचय स्थान होने के कारण उन्हें विशेष रूप से अच्छा लगता है। लाभ स्थान में आने वाला हर ग्रह लाभ देने के लिए आता है, उस अनुसार लाभ के कई अवसर निर्माण होंगे, उनका सदुपयोग करें।
व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो व्यय व्यय के व्यय स्थान में यह स्थिति आपके लिए निर्माण हुई है, क्योंकि मीन राशि के लिए व्यय शनि महाराज है। वे इच्छा पूर्ति के स्थान में अर्थात आपके व्यय स्थान में विराजमान है। इस स्थिति के परिणाम स्वरूप आप कोई खर्च करेंगे, इच्छा पूर्ति होगी। कोई खर्च करेंगे, उससे आपको लाभ प्राप्त होगा। ऐसे योग आपके लिए व्यय स्थान से निर्माण होने वाले हैं। विशेष रूप से नौकरी करने वाले जातकों के लिए खर्च के कई योग निर्माण हो सकते हैं। जो मीन जातक विदेश में है, उनके लिए यह समय काल प्रगति का, उन्नति का कहा जा सकता है। लेकिन प्रथम पखवाड़े में आपके मन में एक प्रकार की चिंता रहेगी तो दूसरे पखवाड़े में दूर होकर शुभ काल शुरू होगा। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान नहीं होता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाई और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से मीन जातकों के लिए 8, 16 और 26 अगस्त यह दिन सुखदायक तथा शुभ रहेंगे और 6, 14 और 24 यह दिन अशुभ तथा तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं, समस्याओं का अनुभव करेंगे तो यह मानसिकता आपको पहले से बनानी होगी और आगे बढ़ना होगा। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में छोटे-छोटे और बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार अगस्त महीने के उपायों का विचार करें तो इस महीने राखी पूर्णिमा है। इस त्योहार के महत्व को हम सभी जानते हैं। उस अनुसार हर बहन ने राखी बांधते समय अपने भाई के समृद्धि के लिए एन बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबलः तेन त्वाम प्रतिबद्धनामी रक्षे माचल माचलः इस मंत्र का पाठ करना है। साथ ही आपके भाई की जो राशि होगी उस राशि के मंत्रों का भी जाप करें। अर्थात जिनके भाई की मीन राशि है वे ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः इस मंत्र का जाप करें। इसके अलावा अन्य मीन जातक भी इस मंत्र का प्रतिदिन जाप करें। इस उपाय के आपको शुभ फल प्राप्त होंगे। इस प्रकार मेष से लेकर मीन राशि तक हर राशि के लिए यह माह कैसा रहेगा, यह समझाने के लिए हमने आपके इस चैनल पर 12 वीडियो अपलोड किए हैं। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।